हेलो एवरीवन, तो आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं kalonji baigan aalu ki sabji. बहुत ही अलग तरीक़ा से बनाएंगे, ये खाने में इतना टेस्टी लगता है कि इसके आगे तो नॉनवेज भी फेल है। और kalonji baigan तो आप बहुत ही तरीके से बनाए होंगे, लेकिन आज की रेसिपी आप देखेंगे तो सारे तरीके भूल जाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बिना समय बर्बाद किए हुए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ले लिया है 500 ग्राम कलौंजी। तो कलौंजी को हमने पहले से पानी से अच्छे से धो लिया है। तो अब हम इसे कट करेंगे। तो पहले हम डंठल के पास थोड़ा सा मोटा सा जो लेयर है उसको हम थोड़ा थोड़ा सा चारों तरफ से निकाल लेंगे और उसके बाद थोड़ा सा डंठल को कट करेंगे। सारा हमें डंठल को कट नहीं करना है, बस थोड़ा सा कट करेंगे इस तरीके से। अब कलौंजी को दो टुकड़ा में कट कर लेंगे डंठल को कट करने के बाद। तो इसी तरीके से सारे कलौंजी को हम कट कर लेंगे दो दो टुकड़ा में। उसके बाद हम बीच से इस तरीके से कट करके चेक कर लेंगे कि इसमें कहीं कीड़े या गंदा ना हो। तो इस तरीके से सारे कलौंजी को आप कट कर लें। और इस बात का फ्रेंड्स आप बिल्कुल ध्यान रखें कि कलौंजी को कट करते टाइम, मतलब कि चेक करते टाइम, आप कलौंजी को पूरा नहीं कट करें, आधा ही कट करें। बिल्कुल इस तरीके से आधा कट करके चेक करें। तो यहाँ पर हमने सारे कलौंजी को इसी तरीके से कट कर लिया है दो दो टुकड़ा में। कलौंजी को कट करने के बाद भी हम अच्छे से इसे धो लेते हैं पहले। तो फ्रेंड्स, आजकल नए आलू का सीज़न चल रहा है, इसलिए हमने लिया है यहाँ पर 4 से 5 नए आलू। और आजकल नए आलू का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो हमें सारे आलू का छिलका हटाना है। तो छिलका हम आलू कटर से नहीं हटाएंगे क्योंकि अभी नए आलू में पतला सा छिलका होता है, इसलिए हम इसे स्पून से या चाकू से इस तरीके से छीलेंगे। तो आप देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आप सारे आलू को छील लें अगर नए आलू यूज़ कर रहे हैं तो। तो सारे आलू का छिलका इसी तरीके से हटाने के बाद पहले हम आलू को अच्छे से धो लेंगे, उसके बाद इसे कट करेंगे। तो यहाँ पर हमने सारे आलू को छिलका हटाने के बाद अच्छे से धो लिया है। तो अब हमें इसे कट करना है। तो पहले हम आलू को बीच से कट करेंगे। तो यहाँ पर एक आलू में 4 टुकड़ा इस तरीके से करने के बाद छोटे-छोटे पीसेस में इसे कट कर लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लें। तो फ्रेंड्स, आज की अगर आपको रेसिपी पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, नहीं पसंद आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है, लेकिन कर ज़रूर दीजिएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमने सारे आलू को इसी तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो नए आलू में बहुत मिट्टी होते हैं। तो अब हम आलू को कट करने के बाद इसमें पानी डालकर छोड़ देंगे कि आलू काले भी ना पड़े और अच्छे से साफ़ हो जाए। यहाँ पर अब लेंगे तो यहाँ पर हमने कढ़ाई को मीडियम गरम कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल में सब्जी बनाने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ऑयल को यहाँ पर हम मीडियम गरम कर लेते हैं। पहले गैस को ऑन कर ले और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने दें मीडियम फ्लेम पे।
तो हमें पहले कलौंजी को अच्छे से फ्राई करना है कि उसका थोड़ा कलर भी चेंज हो जाए और अच्छे से पक भी जाए। तो यहाँ पर ऑयल हमारा मीडियम गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच मेथी के दाने। मेथी के दाने डालने से खुशबू बहुत ही अच्छा आता है। तो मेथी के दाने यहाँ पर थोड़ा सा चटक जाए तब हम इसमें डालेंगे सारा कलौंजी। तो ध्यान रहे कलौंजी में थोड़ा बहुत पानी होता है, इसलिए बहुत ही छींटे मारते हैं, इसलिए आप थोड़ा थोड़ा ढक कर ही सारा कलौंजी डालें। तो यहाँ पर थोड़ा सा कलौंजी डालकर फिर सारा कलौंजी डालेंगे तो इतना छींटे नहीं पड़ेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप सारा कलौंजी ऑयल में डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें और हाई फ्लेम पे इसे ढक कर पकने दें, क्योंकि पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसलिए मीडियम फ्लेम ना करें। हाई फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए इसे पकाएं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हो गया है एक से दो मिनट पकाते हुए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कलौंजी का जो कलर है वो धीरे धीरे चेंज हो रहा है। तो बिल्कुल इसी तरीके से हमें सारे कलौंजी को अच्छे से फ्राई करना है और अच्छे से पकाना है और ढक कर ही पकाना है, क्योंकि हमने पहले भी बताया कि कलौंजी डालने के बाद ऑयल में बहुत ही छींटे मारते हैं। तो इस तरीके से आप ढक कर ही इसे पकाएं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कलौंजी को पकाते हुए हो गया है दो से तीन मिनट। तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कलौंजी का जो कलर है वो धीरे धीरे चेंज हो रहा है। थोड़ा थोड़ा सा डार्क सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है कोई कोई कलौंजी पे। तो बिल्कुल यही कलर हमें चाहिए और अच्छे से कलौंजी पका भी होना चाहिए। तो हाई फ्लेम पे आप इसी तरीके से सारे कलौंजी को अच्छे से पकाएं। और जो कलौंजी अच्छे से पक गया है, अच्छे से फ्राई हो गया है, थोड़ा थोड़ा सा कलर आ गया है, तो उसको एक एक करके हम निकालते जाएंगे। तो पहले हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक या आधी छोटी चम्मच नमक आप डालें। नमक डालने से अच्छे से कलौंजी पक भी जाएगा और अंदर तक नमक का फ्लेवर जाएगा, इसलिए आप नमक अभी ही थोड़ा सा ऐड ज़रूर करें। तो यहाँ पर नमक डालने के बाद कलौंजी में अच्छे से मिक्स कर लें। तो अब हमें कलौंजी को दो से तीन सेकंड तक अच्छे से तलना है, जिससे कलौंजी का जो कलर है वो बिल्कुल चेंज हो जाए और कलौंजी अच्छे से पक जाए। तो मीडियम फ्लेम पे हम सारे कलौंजी को इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप यकीन मानिए इस तरीके से कलौंजी आलू का सब्जी बनाइएगा तो बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो कलौंजी को हमें फ्राई करते हुए दो से तीन सेकंड तक हो गया है। तो अब फॉक के मदद से एक एक कलौंजी को हम निकाल लेंगे। तो जो कलौंजी अच्छे से पक गया है, अच्छे से फ्राई हो गया है, उसे हम पहले निकालेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से सारे कलौंजी को हम एक एक करके निकाल लेते हैं। तो हमने एक एक करके यहाँ पर सारे कलौंजी को निकाल लिया है। तो अब हम इसी ऑयल में आलू को भी अच्छे से फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कलौंजी अच्छे से पक गया है और अच्छे से इसका कलर भी चेंज हो गया है। फ्लेम को मीडियम कर देते हैं और आलू को अच्छे से धोने के बाद इसे हम ऑयल में डालेंगे। आलू को फ्राई करने के लिए हमें ऑयल को ज़्यादा यूज नहीं करना है। एक बड़े चम्मच ऑयल में आलू को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर ऑयल में आलू को अच्छे से मिक्स करने के बाद आलू को अच्छे से पकने के लिए हम अभी इसमें डालेंगे आधे छोटे चम्मच नमक।
नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ढक के इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। तो आलू अच्छे से फ्राई हो रहा है, तब तक हम खड़े मसाला का पेस्ट बना लेते हैं। तो एक छोटा जार लेंगे, उसमें डालेंगे लहसुन की कलियाँ। तो एक लहसुन को हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। एक बड़े चम्मच हमने लिया है यहाँ पर सरसों पाउडर। आप चाहे तो यहाँ पर काला वाला सरसों भी यूज कर सकते हैं। पीला वाला सरसों यूज करने से कलर बहुत अच्छा आता है। एक बड़े चम्मच यहाँ पर हम लेंगे खड़ा काली मिर्च, आधे छोटे चम्मच हल्दी और यहाँ पर हमने लिया है चार से पाँच लाल मिर्च। खड़े मसाला का पेस्ट बनाने से सब्जी बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। अब ये सारी चीज़ों का एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लेते हैं। आलू को फ्राई करते हुए यहाँ पर हमें हो गया है दो से तीन मिनट। तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो दो से तीन मिनट में आलू जो है वो अच्छे से पक गया है और जो कलर है वो आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा चेंज हो गया है आलू का। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हम आपको एक आलू तोड़ कर दिखाते हैं कि दो से तीन मिनट में आलू कितने अच्छे से पक गए हैं। तो फॉक की मदद से आप देख सकते हैं मैश करने पर कितने अच्छे से मैश हो जा रहे हैं। तो अब हम तो यहाँ पर अब हम सारे आलू को किसी प्लेट में निकाल लेते हैं इस तरीके से। तो सारे आलू को यहाँ पर हमने निकाल लिया है। तो अब हम उसी कढ़ाई में मसाले तैयार करेंगे। तो मसाले तैयार करने के लिए यहाँ पर हमने डाला है तीन बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल मीडियम गर्म है तो एक चौथाई छोटी चम्मच मेथी दाना और दो सूखे लाल मिर्च डालेंगे तड़के के लिए। इसे थोड़ा सा सौटे कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने अच्छे से सौटे कर लिया है। तो अब हम जो मसाले, खड़े मसाले का पेस्ट बनाकर तैयार किए थे वो सारा इसमें डालेंगे और मसाले को हमें अच्छे से भूनना है। तो मसाले को अच्छे से भूनने के लिए जार में ही थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। फ्लेम को मीडियम रखें। तो सबसे ख़ास बात कि यहाँ पर कोई भी मसाला अलग से नहीं डालना है, जो हम पेस्ट बनाए हैं वही डालना है। यहाँ पर पानी डालने के बाद मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो मसाले को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे दो टमाटर, जिसे हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और यहाँ पर डालेंगे आधे छोटे चम्मच नमक। तो नमक आप ध्यान से डालें क्योंकि नमक हमने कलौंजी में भी डाला है और आलू में भी। तो यहाँ पर आधा छोटा चम्मच नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद मीडियम फ्लेम पे हमें मसाले को अच्छे से भूनना है कि मसाले से एक अच्छी सी खुशबू आने लगे। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि मसाले को भूनते टाइम लिड से ढक कर ही भूनें, क्योंकि आप देख सकते हैं मसाले का जो छींटे हैं वो लिड पर कितने आ रहे हैं। तो इस तरीके से भूनने से गैस ज़्यादा गंदा नहीं होगा। तो एक से दो मिनट बाद मसाले को हम चेक करेंगे। एक से दो मिनट हो गया है तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं चारों तरफ से ऑयल बाहर दिख रहा है और मसाले से एक अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो इसे पहले अच्छे से मिक्स करते हैं।
तो मसाले को हमने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे हमें मसाले को अभी एक से दो मिनट तक और भुनना है। तो मसाले को हमें हाई फ्लेम पे बिल्कुल इसी तरीके से चलाते हुए भुनना है, अब लिड से ढकना नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट बाद मसाले का जो कलर है वो बिल्कुल चेंज हो गया है और गोल्डन ब्राउन नज़र आ रहा है और मसाले से एक अच्छी सी खुशबू आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे, जो आलू और कलौंजी को फ्राई करके रखे थे वो सारा इसमें डालेंगे। आलू और कलौंजी डालने के बाद चारों तरफ से इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मसाले में। तो यहाँ पर बिल्कुल इसी तरीके से मसाले में मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स पानी का जो क्वांटिटी है वो अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, नहीं तो आप मसालेदार इसी तरीके से बिना ग्रेवी का भी खा सकते हैं, लेकिन इस तरीके से ग्रेवी बनाने से बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा सब्जी। तो यहाँ पर सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और हम इसमें डालेंगे फ्लेवर के लिए अब धनिया पत्ता। तो यहाँ पर धनिया पत्ता डालने के बाद लिड से ढक के इसे चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे कि जो कलौंजी और आलू नहीं पका होगा वो अच्छे से पक जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गया है, तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं चारों तरफ से ऑयल बाहर दिख रहा है और kalonji आलू का सब्जी देखने में ही कितना टेस्टी लग रहा है और खाने में बिल्कुल मछली जैसा टेस्ट आता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें।